बसपा मतलब मायाबती जी सपा मतलब मुलायम सिंग जी का डायरेक्ट प्रतम परिवार उसमें दस भी सा और लोग नहीं सब है ना मुलायम सिंग जी अगलेश यादव शुपाल रामगोपाल यहीं तक बस कनफाइन करिए और उत्रप भाजपा में चुकी पाइसा नहीं है प तक है मामला कि वहां तमिल आडू में लड़ाई हुई तो जलेलिता वर्सर करूरा निदी करूरा निदी वर्सर जलेलिता कि पंजाब में सब एक दूसरे के कपड़े फारते रहे लेकिन ना तो कभी अमरेंदर ने अकालियों को में बादल परिवार को गर्फतार किया ना प्रफतार होंगे वह भी नहीं होंगे तो देश चलेगा थोड़ा बहुत तो टेरर के लिए करना पड़ता जंड़ा हाथ में रखने पड़ागा सब जानते भी हैं अधा चेलों को डिसोन करने में भी किसी पार्टी को कितनी देर लगती ना में बही जानते अच्छे अच् मतलब राहूल गांधी प्रियंका गांधी सोनिया जी कि प्रियंका जी के खिलाब को मुकदमा करे राहूल गांधी के राप करें तो समझाए अब प्रियंका गुप्ता के खिलाब है फायर करती तो उससे क्या होगा प्रियंका गुप्ता कांग्रिस नहीं है ना बहुत लफ है और एक बात और कहित के बात को समाप्त करूंगा जिसे मिने प्रशन रखा कि तीन साल का ये दो साल का आयू में रिलक्षेशन देना इतना पुनीत कारी था जिसमें एक रूपिया नहीं लगना था है पचास ग्राम मुंभली जितना भी पैसा नहीं लगना था और लाखो लाख नोजवान परसन्न होता उसको रहत मिलती एक बात और छोड़के जाता हूं मेरी निगाह वहीं जाती है अकले इसे बोलते हैं अब भाजबाबाले कह सकते हैं ठीक है लेकिन जो आदमी दसों साल देखेगा वो कहेंने हमेशे ठीक बोलते हैं एक चाबल निकालके रख देता हूं सामने को एक पद बना केंद्र सरकार और राज्यों के बीच में एक मसधा बना उसको अनुपालत कराने के एक पद बना शिक्षा प्रेरक नावेत शिकोर शायद आपकी संग्यान में आया हूँ कभी गाउं में वो लोगों को शेक्षिक उसके लिए जाकरत करेंगे ठीक है थोड़ा बोलना लिखना पढ़ना कुछ सिखाएंगे दसकत दसकत करना उसके लिए 2000 रुपए महिने का शाय 40 महिने से 2000 रुपया महिने का मांदे बाकी है एक लाग सवालाग शिक्षा प्रेरिकों का वो कितने बड़े आदमी होंगे उनके पास कितना कुशन होगा कि कमा ही 2000 राहे उसके पास बैंक पर पैसा है कि निकाल के खालेगा कोन अधिकारी है जिनोंने इसा पाप किया यह पा कि यह क्यों हुआ कि अभी मैं देख रहा था किसी ने मुझे मैसेस किया मैं विभाग भूलना हूं उन्हों का सर यह भी मसला उठा दी दिगा चार महिने से हमारा वेतन नहीं आया हमने चीप सिकेट्री के यहां चिट्टी बेजी फलाने के यहां बेजी दिकाने के वेजी कि यह भी भूल जाते हैं कि बाबु लोग कि बेतन भी देना और अगर यह भी भूल जाते हैं तो कामपिरयाद क्या रखते हैं फिर सिवाय इसके क्या याध रखते हैं कि ढोकला मंगाऊ। या आज गुजिया मंगाता हूं सर हल्दिनाम की अभिशेक बाबू आप भी मुश्कुराईए नहीं आपके नेता खाना खाने बैठे नावेद भाईर तो आसपासी रहे होंगे उस दिए सरकार थी आपकी राइंद चोदरी और सब लोग बैठे अखिलेश जी भी थे या अखिलेश जी नहीं थे अमूल का दही डब्बे वाला आया सब के लिए छोटे-छोटे डब्बा अब अमूल का दही किसी घर में तो बनाया नहीं एक डब्बे के ऊपर राज तंत्र शर्मिंदा हो जाए वह जलवा एक डब्बे की ऊपर नावेद भाई एक बाल किसी इस्तिपुर्ष का यूमन एक बाल चिपका मिला है कहीं से भी चिपक सकता क्या है च्छे लोग सस्पेंड हो गए ते च्छे बोले मा बदावलत की शान में गुस्ता की किस कमजर्फ ने की है जिवह कर दो जिवह क्या च्छे लोग सटाक से बाहर अब फिर आप लोग कहते हो क्या बताब जी आईसे प्रसंग मत बताया करो यह ठीक नहीं तो क्या बताऊ कि मुझसे लोग पूछ वो बच्चे कह रहें कि अविताब यह प्रश्ण आप पूछ लेजिए का कि हम लोगों ने कौन सा गुनाहा किया हम लाग सवा लाग सिक्षा प्रेरे कहें हमको 40 महिने से पैसा नहीं मिला वो सरक आईये साधिकारी की एक महिने की भी तंखा नहीं है यह जो बापू भवन और बाकी भवनुम बैठ रहें उनको क्यों चिंता होगी गरीब की इसके लिए राजनितिक नेत्रत्यों होता है इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ पुलिटिकल लीडर्शिप इसलिए है ना कि जहां पर नौकर शाही शितलता वरते बहां पर सकती हो क्योंकि इसका नुक्सान नौकर शाही नहीं उडाती नुक्सान तो पुलिटिकल लीडर्शिप को होगा क्योंकि चुनाव में नौकर शाही नहीं जाती केबल राजनितिक लोग ही जाते हैं ना इसलिए मैं कहता हूँ और कारवाई में आगे से वो प्रसंगन नहीं इंक्लूड होंगे नेताओने एक दुसरे के खिलाब कारवाई की जिनमें कोट आर्डर कर देता गया फायर करके हमको बताओ और मॉनीटरिंग हम करेंगे और नहीं तो चीफ सिकेट्री और डीजीपी को तलब करो इनकोा जेल बेजेंगे उसके बाद थो कोंविकलपी नहीं बसता ना वैजी बस्ता नहीं बसन ऑ उसके बाद जो ना करो थो जेल जाओ कि आड़ने प्राता-यशम depends प्रज्यापति खिलाब मामला एक कोट के इस ईंडारेक्टिव के बाद हुआ था वर्त अबरना तो उनके सांस्कृतिक कारेक्रम चली रही थे रास रंग सुप्रीम कोट के आउडर के बाद हुआ कि सुप्रीम कोट का आउडर भी नहीं माना जाएगा वो स्रेंगर वाला मसला था वो उसके खिलाब भी कारवाई तब हुई जब अदालत ने लाइन खीज लश्मन रेका किस दी या तो कारवाई करो नहीं तो हम अधिकारियों को जेल भेज देंगे मैं चाहता हूँ राजनीतिक नित्रत्यों के पहल पर कारवाई हूँ हमने अदालतों को नहीं चुना बोट के लिए अदालते रेर केस में हो आनी चाहिए पिक्चर में हम जिनको चुनते हैं वो हमारी पीड़ा में हमारे साथ खड़े हूँ धन्यवाद अब उत्तर चाहिए प्रोट्यूबाई केसरी मरहम एवम तैलम वर्षों से दर्थ पे सबसे ज़्यादा असरदार एंट प्रयाग पीटी-मटी बार्ट फिटिंग्स एंड अक्सेसरीज क्वालिटी बेमिसाल लिख के ले लो